Hi guys, this is AP Sir. I welcome you all once again on my YouTube channel A.P.Sir'ENGLISH. Today we are going to discuss an abstract topic. आप सभी थंबनेल पे देख पा रहे होंगे, हमें डिफरेंस देखना है Sympathy और Empathy में। ये बहुत ही कहते नहीं ज्वलंत टॉपिक है, टॉक ऑफ द टाउन है। कई स्टूडेंट्स मेरे पूछ चुके हैं, सर किसी दिन ये इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दीजिए और समझा दीजिए कायदे से, क्योंकि ये मेंस में कई बार हमें दिक्कत करता है। तो आज हम इसी पे लेके आए हैं चर्चा, और ये बहुत ही एक क्या बोल सकते हैं, इसे मैं एक अब्स्ट्रैक्ट टॉपिक बोलेंगे, बिल्कुल अब्स्ट्रैक्ट टॉपिक है। और इस टॉपिक का जो संबंध है, अगर मैं देखूं, अगर आपको बताऊं, तो ये सीधा जो है हमारा साइकोलॉजी से है। और स्टार्ट करेंगे और इसका एंड भी करेंगे आसानी से, आप समझ पाएंगे बड़ी आसानी से। और आज के बाद गारंटी है, इसको आप वीडियो को देखिएगा जितना भी हो, अभी तो स्टार्ट करेंगे, कितना जाएगा ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन पूरा का पूरा वीडियो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो गारंटी है आज के बाद कभी भी इन दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होंगे, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा चीज़ें, क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी चीज़ें एकदम। बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगा। और बहुत ही हाँ, आज मैं जो एग्जाम्पल लूँगा थोड़ा सा हार्श ज़रूर होगा, थोड़ा सा सख्त ज़रूर होगा। सख्त इसलिए होगा क्योंकि इस, आ, मुद्दे को समझने के लिए आपको सख्त एग्जाम्पल की ज़रूरत ही पड़ेगी, क्योंकि साइकोलॉजिकल है पूरा का पूरा। अच्छा, ये एक साइकोलॉजी में बता रहा हूँ ना, ये साइकोलॉजी में एक टॉपिक होता है सोशल साइकोलॉजी, उसमें ये बहुत ही अच्छे और बेहतर तरीके से पढ़ाया जाता है। अगर आप कभी, अ, हायर लेवल की एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, जैसे आई ए एस या पी सी एस टाइप से, तो उसमें आपको ज़रूरी पढ़ने को मिलेगा। तो ये सोशल साइकोलॉजी का एक विशेष टॉपिक होता है और उसमें एक अच्छे तरीके से बताया जाता है। तो इसको बताएंगे हम बहुत ही बेहतर तरीके से। तो जैसा कि मैं हमेशा कुछ भी बताने से पहले आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से शुरू करता हूँ। ऐसे हिंदी समझ लेते हैं। Sympathy का मतलब होता है सहानुभूति और Empathy का मतलब होता है समानुभूति। ध्यान से देखिएगा थंबनेल को। और ये एग्जाम्पल कुछ इस टाइप से है कि मान लो तीन दोस्त हैं, ए, बी और सी। अब ये बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स हैं। अभी तीन दोस्त मान लो या तीन सहेली मान लो, जैसा भी आप समझो, जैसा भी आपको एज्यूम करना है, क्योंकि वास्तविकता से इनका कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ महज एक एग्जाम्पल है। और जो मैं एग्जाम्पल लेने जा रहा हूँ वो बहुत ही सख्त है, उसका भी वास्तविकता से कोई लेना नहीं है। और मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाऊंगा कि ये तीन दोस्त हैं, ए, बी, सी। मैंने लिख भी रखा है इसमें, ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा। पहले चीज़ों को आसानी से सुनिए धीरे धीरे और फिर चीज़ों को महसूस करिएगा, क्योंकि इनमें क्या डिफरेंस है Sympathy और Empathy में, इसका आंसर मैं आप ही से दिलवाऊंगा और आप लोग ही आंसर देंगे। जहाँ भी बैठे हैं, जैसे भी बैठे हैं, आप आंसर करिएगा।
ये मान के चलिए कि यहाँ पर तीन फ्रेंड्स हैं, ए, बी और सी। तीनों बहुत ही क्लोज फ्रेंड हैं और इनकी ये मान चलो कि ये सोलह साल के हैं और एलेवेंथ स्टैंडर्ड में हैं, ग्यारहवीं क्लास में हैं। अब होता क्या है, आज एक दुखद इंसिडेंट होता है इनके साथ, बी के साथ। बी के जो पिताजी हैं वो आज नहीं रहे। थोड़ा सा हार्श एग्जाम्पल है, इसको समझने के लिए आप समझिएगा। बी के जो पिताजी हैं वो आज नहीं रहे। अब ये जो खबर है, ये जब क्लास में मिली, ये क्लास में थे और एक जब क्लास में मिली तो ये पूरी क्लास को मिली और इन तीनों को भी मिली। स्वाभाविक सी बात है, जब खबर मिली तो इसमें क्या है, एक चीज़ समझ लीजिएगा कि बी के जो पिता हैं वो आज एक्सपायर हुए हैं और सी के साथ ये इंसिडेंट तीन साल पहले हो चुका था, यानी कि सी के जो पिताजी थे वो तीन साल पहले एक्सपायर हो गए थे, लेकिन ए के पिताजी अभी भी हैं, इस चीज़ को समझिएगा। तो इन तीनों में डिफरेंस ये है। तो अब ज़ाहिर सी बात है, स्वाभाविक सी बात है, अगर खबर मिलेगी तो जो फ्रेंड्स होते हैं वो घर जाते हैं। अब ए और सी जो है वो बी के घर गए। चीज़ों को ढंग से सुनिएगा, यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझा रहा हूँ और थोड़ा सा सख्त एग्जाम्पल है, थोड़ा सा इमोशनल करने वाला एग्जाम्पल है, समझिएगा इस चीज़ को। अब ए और सी बी के घर गए, ए भी बी से मिला, सी भी बी से मिला। अब आपको ये बताना है कि क्या ए और सी बी के दुख को एकदम ठीक समझ पा रहे हैं या उन दोनों के समझने की मात्रा में कुछ ना कुछ अंतर है। मेरे ख्याल से इस प्रश्न का उत्तर आप समझ पा रहे होंगे। ए इस बात से दुखी है कि बी दुखी है, उसका फ्रेंड दुखी है, उसके पिताजी नहीं रहे, और सी भी महसूस करेगा, लेकिन सी ने आज से तीन साल पहले इस सिचुएशन को अपने आप पर झेला है कि पिता की मृत्यु के होने का मतलब क्या होता है। डिफरेंस यहीं से आप समझ पाएंगे कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है, एक्चुअल में इन दोनों में डिफरेंस क्या है, Sympathy क्या होती है और Empathy क्या होती है। अब ये सबसे हार्डेस्ट, कहते नहीं कि सबसे हार्डेस्ट यानी सबसे सख्त एग्जाम्पल हो सकता है इस चीज़ को लेकर। बाकी इससे इजी एग्जाम्पल में लेकर समझा सकता था, लेकिन मैंने ये जानबूझकर लिया। मैं ये ले सकता था कि कोई जॉब लॉस्ट हो गई है, कोई बिजनेस में लॉस्ट हो गया है, लेकिन उसमें उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आता है, क्योंकि मैंने बताया ना ये सोशियोलॉजी का चैप्टर है और सोशियोलॉजी सॉरी साइकोलॉजी का साइकोलॉजी का ये चैप्टर है और साइकोलॉजी में ऐसी चीज़ें आपको बताई जाती हैं, ऐसी चीज़ों से आपको रूबरू होना पड़ता है। अब कहानी ये है कि आप देखेंगे कि सी बी की स्थिति को जिस मात्रा में समझ पाएगा, समझिएगा, क्योंकि सी के साथ ये इंसिडेंट हो चुका है तीन साल पहले, तो सी जिस मात्रा में बी की स्थिति को समझ पाएगा, ठीक उस मात्रा या उस स्तर पर जाकर ए उस सिचुएशन को नहीं समझ पाएगा। उसका रीज़न ये है कि ए ने अभी तक ऐसी कोई सिचुएशन फेस नहीं की है। समझिएगा इस चीज़ को, Sympathy और EMPATHY में डिफरेंस क्या है, हिंदी में पढ़ते रहिएगा। अब इसका मतलब मैं कहानी बना के बताया हूँ कि अब इसका मतलब ये हुआ कि ए बी के दुख में दुख तो महसूस कर रहा है, ए जो है जिसको अभी तक कोई ऐसा इंसिडेंट इसके साथ नहीं हुआ है, ये बी के दुख में दुख तो महसूस कर रहा है क्योंकि बी दुखी है, सारा घर पूरा घर में माहौल है उस टाइप का, गमगीन माहौल है, तो किंतु बी के दुख की गहराई को, अगर मैं कहूँ कि बी के दुख की गहराई को एग्जैक्टली समझने में असमर्थ है कौन, ए। लेकिन अगर सी की बात करें तो सी न केवल बी के दुख की गहराई को समझने में समर्थ है, बल्कि वह बी के दुख की गहराई को महसूस करने में भी समर्थ है। क्यों? क्योंकि उसके साथ ये इंसिडेंट तीन साल पहले हो चुका था। अब यहीं से एक इन कॉन्सेप्ट में क्लियरी आ, क्लैरिटी आ गई। क्या क्लैरिटी आई कि जो चीज़ समझिएगा, ए और सी का जो भाव है, जो मनोदशा है, जो मनोभाव है बी के प्रति, वो अलग-अलग है। क्यों अलग-अलग है? क्योंकि दोनों का एक्सपीरियंस अलग-अलग है। ए ने अभी ऐसी कोई भी इंसिडेंट का एक्सपीरियंस नहीं किया है और सी ने ऐसी इंसिडेंट का एक्सपीरियंस तीन साल पहले कर लिया है। अब यहीं से एक चीज़ समझ में आ गई। क्या चीज़ समझ में आ गई कि ए के मन में, समझिएगा सेंटेंस को, कि ए के मन में बी के प्रति जो चीज़ है, जो भाव है, जो मनोभाव है, उसे आप Sympathy कहोगे। तो Sympathy कहने का मतलब है कि दूसरों के दुख और पीड़ाओं को महसूस करने की योग्यता को हम Sympathy या सहानुभूति कहते हैं। दूसरों के दुख और पीड़ाओं के महसूस करने की योग्यता को Sympathy या सहानुभूति कहते हैं। जिसका आप सिनोनिम अगर बात करें तो कंडोलेंस आपने वर्ड सुना होगा। कंडोलेंस का मतलब क्या होता है? शोक की अभिव्यक्ति या संवेदना, उस टाइप से। लेकिन यहीं पर अगर मैं सी के पर्सपेक्टिव से देखूँ या सी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखूँ तो जो सी के मन में बी के प्रति जो भाव है, सी के मन में बी के प्रति जो भाव है, उसे हम Empathy बोलेंगे। समझ, समझ में आया होगा? बहुत आसान तरीके से इन दोनों में डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। अब कोई भी एग्जाम्पल उठा लो, यहाँ से अब चीज़ें आसानी से क्लियर हो जाएँगी। यानी Empathy वो चीज़ होती है जो आप पहले झेल चुके होते हो, जिसका आप एक्सपीरियंस ले चुके होते हो, फिर दूसरा कोई अगर उस पर उस इंसिडेंट से गुजर रहा हो तो आप जाके उसे एम्पैथाइज कर सकते हो, उसे Empathy बोलेंगे, क्योंकि आपकी नज़रों में वो Empathy होगी क्योंकि आपने वो चीज़ महसूस की है। अब आते हैं इसके कॉन्सेप्ट पे।
उम्मीद है समझ में आ रही होंगी आपको चीज़ें। थोड़ा सा मैं कहते नहीं, थोड़ा सा सख्त था एग्जाम्पल, लेकिन इसके लिए पीछे रीज़न यही था कि मैं आपको बेहतर तरीके से समझाना चाह रहा था। अब इसके कॉन्सेप्ट पे आते हैं कि Sympathy और Empathy एक्चुअल में हैं क्या और बने कहाँ से। Sympathy काफ़ी पुराना वर्ड है, काफ़ी ओल्ड वर्ड है, और ये जो वर्ड बना है ये ग्रीक वर्ड पैथोस से बना है। Sympathy ग्रीक वर्ड पैथोस से बना है। पैथोस की कई पीढ़ियाँ आई, पैथोस से कई कड़ियाँ बनी, फिर पैथोस से बनते बनते वो Sympathy में आ गया। पैथोस का मतलब क्या होता है? पैथोस का मतलब होता है सफरिंग। मैं लिख रखा हूँ सफरिंग या फीलिंग, यानी दुख या फिर महसूस करना, उसे बोलते हैं पैथोस। चूँकि ये ग्रीक वर्ड है, चीज़ों को समझिएगा, ग्रीक भाषा का वर्ड है पैथोस। अभी मैंने बताया कि Sympathy एक एबिलिटी है, एबिलिटी मतलब कि योग्यता है। अब आप समझेंगे योग्यता है तो किस चीज़ को लेकर योग्यता है, किस बात की योग्यता है। योग्यता है टू फील, महसूस करने की। फिर से एक स्वाभाविक सा क्वेश्चन उठेगा कि क्या चीज़ महसूस करने की, तो महसूस करने की दुखों को, पीड़ाओं को, यानी सफरिंग को, फीलिंग को। किसकी सफरिंग फीलिंग को, खुद के या दूसरों की? जाहिर सी बात है दूसरों की, ऑफ अदर्स। अदर्स, अब अदर्स एक वर्ड आया है, मैं अदर्स को लेकर आपको मैंने यहाँ पर डिटेल में बता दिया कि अदर्स से आप क्या समझ रहे हैं। जनरली अदर्स का समझने का मतलब हम इंसान हैं तो इंसान के बारे में ही समझ लेते हैं, लेकिन यहाँ पर Sympathy और Empathy इंसानों से नहीं, कई लोग और चीज़ों से भी की जा सकती है या उनके प्रति दिखाई जा सकती है। जैसे कि अदर्स में आप ह्यूमन को लेकर ले लें, ह्यूमन तो ह्यूमन के लिए ही है, एनिमल और बर्ड्स के लिए भी, क्योंकि उनको भी दुख होता है तो आप महसूस करते हो, बिल्कुल करते हैं, इंसान करते हैं, हम और आप करते हैं। एनिमल बर्ड्स हो जाए या फिर कभी फिक्शनल करेक्टर हो जाए या थिंग हो जाए, कोई चीज़ आपने मूवी कभी देखी हो जो फिक्शनल पे हो और उसमें कोई ऐसा इंसिडेंट हो रहा हो तो आप पता नहीं बड़ा Sympathize हो जाते हो उस चीज़ को लेकर, तो उससे भी बोलते हैं। तो ऑफ अदर्स को डिटेल में समझिएगा। मैं चीज़ों को, हर एक चीज़ को बारीक से आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। रीज़न यही है क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत बार पूछा जा रहा है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसको लेकर क्लोज टेस्ट में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो अब उम्मीद है आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, जिन जो भी लोग देख रहे हैं वीडियो को उसी। तो इस चीज़ के लेकर हमें पता चल गया। अब हमें पता चल गया, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मैंने कहा ही एक्सप्रेस्ड हिज, अब देखो ही अगर मैं बात करूँ ए को लेकर, ए यहाँ पर ही रखिएगा, यानी कि ही की जगह पर आप ए को रखिएगा तो ही प्रोनाउन है ए का, समझिएगा लड़का है। ही एक्सप्रेस्ड हिज, अब देखो यहाँ पर Sympathy रखेंगे या Empathy रखेंगे, क्योंकि ए ने अभी तक कोई ऐसा इंसिडेंट झेला नहीं था तो वो Sympathy उसके लिए हो जाएगी बिल्कुल। लेकिन अगर मैं यहाँ पर ए की जगह पर ना कर सी रखूँ तो सी के लिए Empathy हो जाएगा। दोनों एग्जाम्पल मैंने लिख रखे हैं। ऐसे मैंने एक टॉप कॉर्नर पे एग्जाम्पल लिख रखा है कि she never expressed any sympathy, अब उसने कोई भी दया भाव की भावना कोई नहीं एक्सप्रेस की व्हेन आई वॉज इंजर्ड, जब मैं घायल हो गया था। तो इस एग्जाम्पल को देखिएगा, समझिएगा इस चीज़ों को।
अब हम बात करते हैं EMPATHY की। EMPATHY की कैसे उत्पत्ति हुई या इसकी एंटोमोलॉजी कहाँ से कैसे बनी। तो बात जैसे SYMPATHY की थी वैसे ही EMPATHY की भी है। EMPATHY भी सेम है, वही समानुभूति परानु परानुभूति। इसको कुछ लोग परानुभूति बोलते हैं। SYMPATHY का हिंदी मीनिंग सहानुभूति है। सहानुभूति का मतलब सह अनुभूति, सहानुभूति। लेकिन EMPATHY का मतलब होता है समानुभूति, परानुभूति। बात वहीं से भी ये भी बनी है। ग्रीक वर्ड्स पैथोस से ही बना है। पैथोस का मतलब अनुभूति होती है, पीड़ा होता है। लेकिन एक चीज़ समझने वाली है कि जब, हालाँकि जब ये शब्द बना था तब इसका मतलब ये नहीं था, तब इसका मतलब था पैथेटिक फैलेसी। अब पैथेटिक फैलेसी का मतलब क्या होता है, ये फिगर ऑफ स्पीच है। इसे कुछ लोग हिंदी में संवेदन आरोप बोलते हैं और ये मेंटल पोजीशन को बताता है, किसी चीज़ के मेंटल पोजीशन को बताता है। एक्चुअली में फैलेसी क्या है, ये पहले ये, ये वर्ड समझ लीजिए कि पैथेटिक क्या है। पैथेटिक आप वो, वो वर्ड नहीं है जो आप समझ रहे हैं कि पैथेटिक परफॉर्मेंस है, बहुत ही बुरा परफॉर्मेंस है। ये पैथेटिक वो पैथेटिक नहीं है, ये pathetic fallacy figure of speech है, कंप्लीट वर्ड है पैथेटिक फैलेसी। तो फैलेसी क्या होती है पहले तो कोई बताएगा। फैलेसी भ्रांति होती है। भ्रांति समझते हो ना, मिसकंसेप्शन जिसे बोलते हो, भ्रांति। तो जैसे मैं कहूँ कि ये कहा जाता है कि जो पैसा होता है वो हैप्पीनेस को लाता है, यानी मनी ब्रिंग्स हैप्पीनेस। और ये एक पैथ, ये एक फैलेसी है, भ्रांति है। इट इज़ नॉट ट्रू, ये ट्रू नहीं है, बिल्कुल सही, क्योंकि जो हैप्पीनेस होती है वो स्टेट ऑफ माइंड होती है। तो अब आगे बढ़ते हैं, इस कॉन्सेप्ट को देखते हैं कि एबिलिटी, इसमें भी देखिए एबिलिटी है, किस चीज़ के लिए योग्यता है। अब देखो योग्यता हमारी SYMPATHY में भी थी और एबिलिटी पे भी है। इसमें एबिलिटी, इसमें योग्यता किस चीज़ को लेकर योग्यता है, इसमें योग्यता है जानने की, समझने की, टू नो, टू अंडरस्टैंड। लेकिन देखो SYMPATHY में योग्यता किस चीज़ की थी, SYMPATHY में योग्यता थी फील करने की, लेकिन इसमें योग्यता किस चीज़ की है, जानने और समझने की। समझिएगा डिफरेंस में, इसमें योग्यता इस चीज़ के लेकर है कि जानने और समझने की। क्या जानने और समझना, तो उसमें जो SYMPATHY में था वो था कि आप दूसरों की सफरिंग और पीड़ाओं को जानना, फील करना था। लेकिन इसमें क्या है, इसमें दूसरों की मूड और मेंटल स्टेट को, मेंटल स्टेट मन स्थिति जिसे बोलते हो उसे, तो मेंटल या मेंटल स्टेट या मूड को, और किसकी, दूसरों की। फिर से अगेन दूसरों कौन, उसमें आ जाएगा आपका ह्यूमन और एनिमल जो भी आ जाए, फिक्शनल करेक्टर भी आ सकते हैं इसमें, इस चीज़ को लेकर। इसके लिए एक प्रोवर्ब भी कभी-कभी पूछी जाती है और उसे आप समझ सकते हो, putting yourself in the other person's shoes, या फिर बोल सकते हो putting your feet in the shoes of others, ऐसे भी बोल सकते हो।
कहते नहीं कि किसी की किसी की स्थिति को अगर जानना है तो उसकी जगह पर अपने आप को रख के देखो, तब आप एक्चुअल में भांप पाओगे कि वो किस दौर या किस पोजीशन से गुजर रहा है। तो ऐसे किसी के बारे में बात नहीं किया जा सकता है और ना ही करना चाहिए किसी के बारे में। किसी की मन स्थिति और क्या स्थिति उसकी है तो उसकी अगर आप एक्चुअल में समझना चाह रहे हैं उसकी मेंटल स्थिति स्थिति या मेंटल स्टेट, तो आप उसकी कहते नहीं उसकी जगह पर अपने आप को रख के देखिए, फिर आप समझ पाएंगे कि वो किस स्थिति से गुजर रहा है। इस चीज़ को लेकर समझिएगा। बड़ा ही कहते नहीं कि बड़ा ही इमोशनल टॉपिक है ये और साइकोलॉजिकल टॉपिक है, तो बिल्कुल आपके साइकोलॉजी से या दिमाग से जुड़ा हुआ है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई होगी बड़ी आसानी से। तो अब अगर मैं एक लाइन में बोलूँ तो ये बोलूँगा कि Sympathy और Empathy एक दूसरे के सिनोनिम तो हैं, लेकिन इनके यूसेज में डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। There is a huge difference between these two words, sympathy और Empathy. अब इन्हीं से वर्ड वर्ब भी बना है, सिंपैथाइज और Empathized. समझ में आया होगा कि Sympathy और Empathy क्या होता है। Sympathy फिर से मैं एक लाइन में बता दूं कि दूसरों की दुख और पीड़ाओं को महसूस करने की योग्यता को Sympathy कहते हैं, सहानुभूति कहते हैं। ज़रूरी नहीं होता है कि आप वो चीज़ झेले हों, लेकिन Empathy में आप वो ज़रूर कभी कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस गेन कर चुके होते हो। अब कहीं किसी न किसी तरीके से उसे आप Empathy बोलोगे। अब Sympathy जो वर्ड होता है ये कहीं ना ये बिल्कुल एक्सपीरियंस होता है, गेन किया जा सकता है दूसरों से देख कर सुन कर। कहीं बहुत सारे लोग तो Sympathy को गेन कर लेते हैं, बहुत सारी मूवीज़ देखते या बहुत सारे सोशल लोगों में रहते हैं सामाजिक में, वहाँ पर समाज में, तो वहाँ से भी गेन किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं होता है कि हर इंसान के पास Sympathy हो, इस चीज़ को लेकर समझिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्या हर इंसान के पास Sympathy है? ज़रूरी नहीं है, बहुत से लोग तो नहीं है। तो इस चीज़ को समझिएगा। अब उम्मीद है आपको बड़ी आसानी तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से समझ में आया होगा कि Empathy क्या होता है और Sympathy क्या होता है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, Empathy आप उस एक्सपीरियंस को, इस इंसिडेंट को झेल चुके हो जो दूसरा आज झेल रहा है, लेकिन Sympathy आप सिर्फ और सिर्फ उसके साथ सिंपैथाइज हो रहे हो, सांत्वना दे रहे हो, आप उस एक्सपीरियंस को नहीं, उसे एक्सपीरियंस नहीं किए हो उस चीज़ को लेकर। तो उस चीज़ को लेकर आप समझिएगा Sympathy और Empathy में डिफरेंस है। मुझे लगता है मैंने बहुत ही आसान और अच्छे तरीके से आपको समझाया है। कैसा आपको लगा आप ज़रूर बताइएगा। तो आज जो देख लेते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल मैंने नोट किया है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे यहाँ पर पैथी पैथी वर्ड आ गया है तो मैं इस चीज़ को लेकर भी बता दूँ। पैथी आपने वर्ड सुना होगा, पैथी। बहुत सारे इंग्लिश वर्ड्स ऐसे आते हैं जिसके सफिक्स में P A T H Y word या फिर P A T H Y word हिस्सा या लगा होता है। उनका मतलब क्या होता है एक्चुअल में, आपने कभी गौर किया? तो उसका मतलब होता है फीलिंग या फिर सफरिंग। जैसे कि टेलीपैथी आ जाए, अब टेलीपैथी आपने वर्ड सुना होगा। टेलीपैथी का हिंदी मतलब कुछ लोग बताते हैं दूर संवेदन।
दूर संवेदन मतलब कि आपकी आवाज़ ना सुनकर आपके माइंड की जो माइंड के माइंड से दिमाग से खेलते हैं वो लोग, यानी वहाँ पर कम्युनिकेशन तो होता है लेकिन विदाउट स्पीच होता है। तो वहाँ पर क्या होती है, भावनाओं का, उसे बोलते हैं टेलीपैथी। ऐसे आपने पैथोलॉजी वर्ड सुना होगा। पैथोलॉजी में होता है एक्चुअल में क्या है, इंसान की जो सफरिंग होती है उसे रिप्रेजेंट करता है किसी के न किसी के माध्यम से, तो उसे पैथोलॉजी बोलते हैं। तो इसको चीज़ को भी समझते रहिएगा, हर एक चीज़ के पीछे, हर एक वर्ड के पीछे लॉजिक है उसके होने या ना होने का। आइए इसके एग्जाम्पल देखते हैं और उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आप कभी भी इसका कहते नहीं, कभी भी इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। पहला एग्जाम्पल देखते हैं। लिखा है as I had lost my job, जैसे कि मैंने पहले अपनी जॉब खो दिया था, यानी कि जो है मुझे इस चीज़ को लेकर एक्सपीरियंस हो गया था। I had dash for my friend when he was fired, जब उसे फायर कर दिया गया, जब उसे जॉब से निकाल दिया गया, तो अब मेरे अंदर उसके फ्रेंड के लिए क्या होगा बताइए, EMPATHY होगी या SYMPATHY होगी? जाहिर सी बात है, क्योंकि मैं पहले से पहले ही जॉब खो चुका था और मुझे उस जॉब खोने का जो सफरिंग होती है, जो पीड़ा होती है और कितने कठिनाइयों से गुजरना पड़ता है, उस चीज़ को लेकर मैं एक्सपीरियंस हो चुका हूँ, यानी एक्सपीरियंसड हूँ मैं उस चीज़ को लेकर। तो मुझे उस चीज़ के बारे में सारी पता है, तो मेरे लिए वो क्या चीज़ होगी दूसरे फ्रेंड के लिए, EMPATHY होगी या SYMPATHY होगी? जाहिर सी बात है आप आंसर दे दिए होंगे, EMPATHY होगी। EMPATHY आंसर सही है यहाँ पर बिल्कुल। दूसरा बढ़ते, आई डू नॉट एक्सपेक्ट, मैं उम्मीद नहीं करता हूँ, a dash vote in the election, if you feel I deserve it then vote for me. अब देखो बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, इसमें कह रहा है मुझे कोई उम्मीद नहीं करता हूँ a dash vote in the election, if you feel I deserve it then vote for me. कहते नहीं कि मुझे आपकी दया भावना की कोई ज़रूरत नहीं होती है, मुझे आपकी दया भावना की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मैं उम्मीद मतलब नहीं, अगर मैं डिज़र्व करता हूँ, अगर मैं उस चीज़ को डिज़र्व करता हूँ तो फिर आप मेरे लिए वोट वोट करिएगा। तो यहाँ पर क्या होगी, SYMPATHY होगी या EMPATHY होगी? अब जाहिर सी बात है मैं इलेक्शन में खड़ा हूँ, आप तो इलेक्शन में नहीं खड़े हैं, आप इलेक्शन में नहीं खड़े हैं तो आप सिंपली वोट देने आए हैं। तो आप मुझसे, मैं आपसे कहूँगा कि मैं आपसे ऐसी कोई उम्मीद नहीं करता हूँ, अगर आपको अच्छा लगे, मैं डिज़र्व करता हूँ, अच्छा कैंडिडेट हूँ और अच्छा काम करूँगा आपके एरिया में, अपने एरिया में, तो भी आप वोट दीजिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, यहाँ पर सिंपली SYMPATHY हो जाएगी, EMPATHY नहीं, क्योंकि वो, वो इलेक्शन में नहीं खड़ा है, मैं खड़ा हूँ, मैं एक्सपीरियंस गेन कर रहा हूँ, वो नहीं गेन कर रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, SYMPATHY हो जाएगा। Sympathy is going to be here correct option. अगला देख लेते हैं, थर्ड नंबर का मैंने दे रखा है, after watching the news, news देखने के बाद द दे एक्सप्रेस्ड, उन्होंने एक्सप्रेस किया, क्या एक्सप्रेस किया, for the victims of the flood, यानी कहीं बाढ़ आ गई और बाढ़ में बहुत से लोग बह गए या फिर कहीं डूब गए, घर चल गए, घर गिर गए, सॉरी।
ऐसा कुछ हुआ तो अब आप क्या दिखाओगे? आप तो घर में बैठे टीवी देख रहे हो, आप तो इस चीज़ को लेकर महसूस नहीं कर रहे हो, या वो वहाँ पर, हाँ वहाँ पर आप बाढ़ में नहीं हो। तो अगर आप बाढ़ में नहीं हो, उस चीज़ को लेकर महसूस नहीं कर रहे हो, सिर्फ आपके अंदर फीलिंग है, वो महसूस कर रहे हो कि कैसे लोग तरस रहे हैं, बच, बचाया जा रहा है लोगों को, उस चीज़ को दया भावना आ रही है आपके अंदर, तो उस चीज़ को लेकर दया भावना आपके अंदर आ रही है, तो क्या हो जाएगी आपके लिए? Sympathy हो जाएगी, Empathy नहीं हो जाएगी, Sympathy हो जाएगी। आगे देख लेते हैं last, I dash with poor people as once I was also poor. अब देखो मेरे अंदर क्या है, I dash with poor people, लोगों के प्रति मेरे लिए क्या है, as once I was also poor, क्योंकि एक समय मैं भी गरीब था, यानी जब गरीब मैं था तो उस चीज़ को लेकर मैं समझ पाया था कि एक्चुअल में गरीबी होती क्या है और गरीबी में कितने दुख को, को झेलना पड़ता है, कितने कष्ट झेलने पड़ते हैं, इस चीज़ को समझ पाते हैं। तो अब यहाँ पर देखो हमने Sympathy और Empathy को as an as a verb use किया है, सिंपैथाइज और Empathise. तो अब देखिए यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, सिंपैथाइज लगाएंगे या Empathise लगाएंगे? बिल्कुल जाहिर सी बात है आपने आंसर दे दिया होगा, Empathise लगाएंगे। क्यों Empathise लगाएंगे? क्योंकि मैं भी पहले गरीब था और इस चीज़ को लेकर मैं समझ पा रहा हूँ। उम्मीद है आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई और टॉपिक लेकर आपको डाउट हो रहा है या फिर बताइएगा, या फिर मैं आपको धीरे-धीरे जो आपके क्लोज वर्ड हैं या जो कंफ्यूजिंग वर्ड हैं वो मैं आपको बताता रहूँगा धीरे-धीरे छोटे-छोटे वीडियो बना के। तो आज जो है वो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा इस चीज़ को लेकर। So with this we have finally come to an end of what the difference between sympathy and empathy. उम्मीद है आपको समझ में आया होगा इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो आज यहीं रखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक में कोई और टॉपिक बताएंगे और उसमें आपको बताएंगे कि कैसे क्या डिफरेंस होता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you class, tata bye bye, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।